Hello students, welcome to ATP Star the super learning platform. तो गाइस आज इस पर्टिकुलर सेशन के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं कॉम्पिटेंट होस्ट के बारे में। लास्ट सेशन के अंदर हमने देखा था जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस टेक्निक क्या होती है, अभी तक जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस टेक्निक से क्या क्या क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है, और आगे क्या क्या क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं ये भी हमने डिस्कस किया था। तो आज हम पढ़ेंगे कॉम्पिटेंट होस्ट के बारे में। तो चलिए हम अपना सेशन शुरू करते हैं। अगर उससे पहले अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें and do not forget to press the bell icon, तभी तो आपको सारी की सारी इंटरेस्टिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलेगी, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं कॉम्पिटेंट होस्ट। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं, एक बार आपको मैं क्विक रिवीजन कराऊं, तो हमने पढ़ा था tools of biotechnology. Tools of biotechnology में सबसे पहले हमने पढ़ा था टूल्स ऑफ biotechnology के अंदर सबसे जो पहला जो टूल था वो हमने पढ़ा था एंजाइम्स। एंजाइम्स के बारे में हमने देखा था restriction endonuclease enzyme, DNA polymerase, DNA ligase, alkaline phosphatase and phosphorylase, ऐसे ऐसे डिफरेंट टाइप के एंजाइम्स हमने इसमें पढ़े थे, ठीक है। जो सेकंड जो टूल हमने पढ़ा था वो था वेक्टर, ठीक है। हमने पूरा का पूरा जो फंक्शनिंग देखी थी P B R three twenty two vector की। जो थर्ड जो टूल है biotechnology का वो है कॉम्पिटेंट होस्ट। वो क्या है? कॉम्पिटेंट होस्ट, ठीक है। अब हम देखेंगे जो वेक्टर जो डीएनए हमने बनाया था वो कैसे होस्ट के अंदर ट्रांसफर करता है, क्योंकि जो होस्ट सेल के भी बहुत ज्यादा नखरे हैं, क्यों वो recombinant dna मॉलिक्यूल को अपने अंदर इंसर्ट होने देगी, ठीक है। तो हमें मनाना पड़ेगा होस्ट को। हम कैसे मनाते हैं होस्ट को, चलिए हम डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो सबसे जो पहला है वो है कॉम्पिटेंट होस्ट होता क्या है। कॉम्पिटेंट होस्ट सेल होती है जहां पर हम चाहते हैं कि हमारा जो जीन ऑफ इंटरेस्ट वो क्या हो, मल्टीप्लाई हो, ठीक है। तो कॉम्पिटेंट होस्ट के बारे में क्या लिखेंगे हम कि host cell in which we want our gene of interest to replicate, ठीक है। और ये जो होस्ट सेल है वो प्रोकैरियोट भी हो सकती है और क्या हो सकती है, यूकैरियोट भी हो सकती है। जो मोस्ट कॉमनली जो प्रोकैरियोटिक सेल है जो कॉम्पिटेंट होस्ट के लिए यूज की जाती है वो है ई कोलाई, ठीक है। The most used competent host as prokaryote is E. coli, ठीक है। वो क्या है, अपनी ई कोलाई है। और यूकैरियोट के अंदर भी कॉम्पिटेंट होस्ट यूज की जाती है, वो प्लांट सेल भी हो सकती है, एनिमल सेल भी हो सकती है और वो फंगल सेल भी हो सकती है, ठीक है। वो क्या हो सकती है यूकैरियोट के अंदर, यूकैरियोट के अंदर वो क्या हो सकती है, प्लांट सेल भी हो सकती है, एनिमल सेल भी हो सकती है और फंगल सेल भी हो सकती है। फंगल सेल के अंदर जो मोस्टली कॉमन यूज आती है वो है ईस्ट, ठीक है। तो यूकैरियोट के अंदर जो मैक्सिमम जो यूज की जाती है होस्ट वो की, की जाती है एज अ फंगल सेल, ठीक है। तो कॉम्पिटेंट होस्ट के अंदर हमें अपना जीन ऑफ इंटरेस्ट को मल्टीप्लाई कराना है, ठीक है। वो प्रोकैरियोट भी हो सकती है, वो यूकैरियोट भी हो सकती है। यूकैरियोट के अंदर मोस्टली कॉमन जो यूज होती है वो फंगल सेल होती है और जो प्रोकैरियोट के अंदर यूज होती है वो होती है ई कोलाई। अब हम देखते हैं कि कॉम्पिटेंट होस्ट के क्या क्या स्टेप्स हैं। सबसे पहले अगर मैं बात करूं कि क्या क्या स्टेप्स हैं कॉम्पिटेंट होस्ट के, तो देखिए सबसे पहले जो सेल वॉल होती है प्लांट की या फिर बैक्टीरिया की या फिर आपकी फंगस की, वो हमें रिमूव करानी है। रिमूव कराने के लिए क्या क्या एंजाइम्स यूज होंगे वो मैं ऑलरेडी आपको डिस्कस कर चुकी हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले हमने क्या किया, सेल वॉल को डिसइंटीग्रेट कर दिया, बचा हमारे पास प्लाज्मा मेम्ब्रेन। एंड जो cell without cell wall is known as protoplast, ठीक है। अब देखते हैं कि जो हमारी जो सेल है, जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है वो क्या है, हाइड्रोफोबिक, क्योंकि जो फ्लूइड मोज़ाइक मॉडल है उसने बताया था कि जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है वो हमारी फॉस्फोलिपिड एंड बाइलेयर से मिलके बनी होती है, ठीक है। फॉस्फोलिपिड बाइलेयर से मिलके बनी होती है, वो क्या है, हाइड्रोफोबिक। लेकिन जो हमारा जो डीएनए होता है वो क्या है, नेगेटिवली चार्ज्ड मॉलिक्यूल। जो नेगेटिवली चार्ज्ड मॉलिक्यूल हमारी प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर इंसर्ट नहीं होगा क्योंकि उनकी पोलैरिटी मैच नहीं करती, इसलिए हमें अपनी प्लाज्मा मेम्ब्रेन को किससे रिएक्ट कराना पड़ेगा, डाइवेलेंट आयन से रिएक्ट कराना पड़ेगा। जैसे ही हम अपनी प्लाज्मा मेम्ब्रेन को डाइवेलेंट आयन से एक्सपोज कराते हैं तो उसकी परमिएबिलिटी इंक्रीज हो जाती है। जैसे ही परमिएबिलिटी इंक्रीज होगी तो हमारा जो डीएनए मॉलिक्यूल है वो किसके अंदर इंसर्ट हो जाएगा, प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर इंसर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले हमें पहला जो स्टेप है इसके अंदर हमें क्या करना पड़ेगा, पहला स्टेप है इसके अंदर हमें क्या करना पड़ेगा, जो सेल वॉल है उसको रिमूव करना पड़ेगा। सेल वॉल को क्या करना पड़ेगा, हमें रिमूव करना पड़ेगा। जब हमें सेल वॉल रिमूव कर देते हैं तो जो cell without cell wall is known as protoplast, हम उसको क्या बोलते हैं, प्रोटोप्लास्ट बोलते हैं, ठीक है। क्लियर है, समझ में आ गया। एनिमल सेल के अंदर हमें इसके करने की जरूरत नहीं होती, क्यों? क्योंकि वहां पर क्या प्रेजेंट नहीं होता, सेल वॉल प्रेजेंट नहीं होती, डायरेक्टली क्या प्रेजेंट होती है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन प्रेजेंट होती है, ठीक है। सेकेंड स्टेप अपना क्या है बच्चे, देखिए पहला स्टेप सेल वॉल को हमने डिसोल्व कर दिया। अब दूसरा स्टेप क्या है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन को, plasma membrane is treated with divalent ions, ठीक है। डाइवेलेंट आयंस जैसे कि कैल्शियम, यहां से क्वेश्चन पूछा जाता है, आपने इसको करना है स्टार मार्क, ठीक है। Plasma membrane is treated with divalent ions to increase the permeability, to increase the permeability.
so that DNA can be moved in, so that DNA can be moved in. ठीक है, समझ में आया। देखिए जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है वो फॉस्फोलिपिड बाईलेयर की बनी होती है, हाइड्रोफोबिक नेचर होता है, और जो हमारा डीएनए है वो नेगेटिवली चार्ज्ड मॉलिक्यूल होता है। तो जो negatively charged molecule plasma membrane की तरफ नहीं अट्रैक्ट होगा, इसलिए हमें डाइवेलेंट आयन से प्लाज्मा मेम्ब्रेन को एक्सपोज कराना होता है, जिससे कि परमेबिलिटी इंक्रीज हो जाएगी। एक बार अगर परमेबिलिटी इंक्रीज होगी तो हमारा जो डीएनए किसके अंदर मूव कर जाएगा, प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर मूव कर जाएगा। ठीक है, क्लियर है। थर्ड अगर मैं स्टेप की बात करूं, थर्ड है शॉक ट्रीटमेंट। शॉक ट्रीटमेंट क्या होता है, झटके देना। ठीक है, शॉक ट्रीटमेंट इसके अंदर क्या होता है, हमें एक बार ठंड सेल को ठंड से एक्सपोज कराना है, फिर हॉट ट्रीटमेंट देना है, फिर ठंड, फिर हॉट। देखिए जो सेल है, सेल को सबसे पहले हमने किसके अंदर रखा, आइस के अंदर रखा। किसके अंदर रखा हमने, आइस के अंदर रखा। फिर हमने हॉट ट्रीटमेंट दिला दिया। हॉट ट्रीटमेंट का टेम्परेचर आपको याद रखना है, वो है 42 डिग्री सेल्सियस। वो क्या है आपका 42 डिग्री सेल्सियस। फिर आपको ने सेल को किसके अंदर रख दिया, आइस के अंदर रख दिया, और फिर क्या करा दिया, हॉट ट्रीटमेंट दे दिया। फिर क्या दिला दिया आपका हॉट ट्रीटमेंट। ठीक है, इतनी शॉक ट्रीटमेंट देने के बाद डीएनए क्या है, अपने आप मान जाता है और कहता है चलो ठीक है भाई अब मैं चलता हूँ प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर। ठीक है, तो तीन स्टेप हैं आपके पास जो डीएनए को कैसे आप प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर इंटीग्रेट कराते हैं। पहला स्टेप है सेल वॉल को रिमूव करो, उसके बाद सेल की परमेबिलिटी इंक्रीज कर दो, उसके बाद दो शॉक ट्रीटमेंट। ठीक है, इस तरीके से डीएनए आपका चला जाएगा प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर, प्लाज्मा मेम्ब्रेन को क्रॉस कर जाएगा और डीएनए कहाँ चला जाएगा, आपकी होस्ट सेल के अंदर चला जाएगा। ठीक है, क्लियर है, इतना समझ में आया। अब देखिए हम हमारे पास ये भी मेथड है कि हम वेक्टर ना यूज करें। ठीक है, बिना वेक्टर के हम अपना रिकम्बिनेंट डीएनए मॉलिक्यूल, अपना जीन ऑफ इंटरेस्ट किसके अंदर ट्रांसफर कर दें, होस्ट सेल के अंदर ट्रांसफर कर दें। ठीक है, अब हम पढ़ेंगे vectorless method to transfer DNA into the host cell. ठीक है, वेक्टरलेस मेथड हम पढ़ने वाले हैं जिसमें हमें किसकी जरूरत ना पड़े, किसकी जरूरत ना पड़े, हमें वेक्टर की जरूरत ना पड़े। तो सबसे पहला जो मेथड है वो है केमिकल मेथड। इसके अंदर हम टोटल चार मेथड पढ़ने वाले हैं। पहला है केमिकल मेथड, दूसरा है आपका बैलिस्टिक गन, थर्ड है इलेक्ट्रोपोरेशन और फोर्थ है माइक्रो इंजेक्शन। एक एक करके हम ये सारे के सारे मेथड पढ़ेंगे। सबसे पहला है माइक केमिकल मेथड। केमिकल मेथड के अंदर क्या करना है आपने, कुछ नहीं, सेल को थोड़ा सा पिलाना है पेग। सेल को क्या करना है, पेग पिलाना है। ये वो वाला पेग नहीं है, ठीक है, ये कौन सा पेग है, पॉलीइथाइलीन ग्लाइकोल। ठीक है, इसकी फुल फॉर्म आपसे पूछी जाती है, इसके ऊपर स्टार मार्क कीजिए, पॉलीइथाइलीन ग्लाइकोल, पॉलीइथाइलीन ग्लाइकोल।
ठीक है। इस केमिकल मेथड के अंदर क्या होता है, अगर आप सेल को एक मीडियम के अंदर रख देते हैं जिसके पास पॉलीइथाइलिन ग्लाइकोल है, तो उसके बाद क्या होता है, जो जीन ऑफ इंटरेस्ट इजीली अपने आप हो सेल के अंदर ट्रांसफर हो जाता है, ठीक है। तो पहला मेथड क्या है, केमिकल मेथड के अंदर क्या होता है कि जो प्रोटोप्लास्ट है जिसके पास अपना डिजायर्ड जीन है वो किसके अंदर रख दिया, जिसके पास पीईजी है, पॉलीइथाइलिन ग्लाइकोल मीडियम है, और पॉलीइथाइलिन ग्लाइकोल मीडियम है तो उसके बाद क्या होता है, जो gene of interest easily cell के अंदर ट्रांसफर हो जाता है, ठीक है, क्लियर है। तो पहला मेथड है आपका केमिकल मेथड। अब हम दूसरा मेथड देखते हैं। दूसरा मेथड क्या है आपका, जीन गन, या फिर जिसको हम बोलते हैं बालिस्टिक गन। इसके अंदर क्या करते हैं हम, शूटिंग करते हैं, शूटिंग, ठीक है। जैसे कि जो अपना डीएनए है, ये जैसे अपना क्या है डीएनए, डीएनए को हमने करा दिया कोट, डीएनए की हमने क्या कर दी, कोटिंग कर दी। और वो जो कोटिंग करी है वो किससे करी है, वो कोटिंग करी है हमने किससे, टंगस्टन या फिर गोल्ड से। किससे, गोल्ड या फिर टंगस्टन, गोल्ड या फिर टंगस्टन मेटल से हमने क्या कर दी, कोटिंग कर दी। और फिर हमने क्या करा दिया, गोली चला दी। यानी कि ये कैसे काम करेगी, that will act as bullet, bullet की तरह ये काम करेगी। अगर हम इसकी स्पीड 1400 फीट पर सेकंड से अगर हम इसको शूट करें तो डायरेक्टली जिसके पास हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट है वो डायरेक्टली किसके अंदर पेनिट्रेट हो जाएगा, होस्ट सेल के अंदर पेनिट्रेट हो जाएगा। हमें यहाँ पर स्पीड का ध्यान रखना है, 140 फीट पर सेकंड है, क्योंकि अगर इसकी स्पीड आपने कम रखी तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर ही नहीं घुसेगा डीएनए, ठीक है। अगर इसकी स्पीड अगर आपने ज्यादा कर दी तो उसको प्लाज्मा मेम्ब्रेन को क्या कर जाएगा, वो क्रॉस कर जाएगा, ठीक है। समझ में आया, जो स्पीड है कितनी रखनी है, 1400 फीट पर सेकंड रखनी है। ये ध्यान रखना है, यहाँ पर स्टार मार्क करना है आपने कि जो डीएनए की कोटिंग किससे होगी, जो डीएनए की कोटिंग होगी वो गोल्ड या फिर टंगस्टन मेटल से होगी। जब डीएनए की कोटिंग गोल्ड या टंगस्टन मेटल से कर देते हैं तो वो एक्ट एज अ बुलेट काम करता है, ठीक है। तो जब हम अपने इस गन से, बैलिस्टिक गन से उसको शूट करेंगे 1400 फीट पर सेकेंड की स्पीड से, तो डायरेक्टली वो होस्ट सेल के अंदर पेनिट्रेट कर जाएगा, ठीक है। सेकंड मेथड क्या था अपना, बैलिस्टिक गन। थर्ड मेथड की तरफ हम चलते हैं जिसका नाम है इलेक्ट्रोपोरेशन मेथड। जो इलेक्ट्रोपोरेशन मेथड है इसके अंदर क्या होता है कि हमें सेल को इलेक्ट्रिक फील्ड की प्रेजेंस में और हमें देना है झटके, ठीक है, हाई वोल्टेज के झटके देने हैं हमने सेल को, लेकिन for a short period of time, ठीक है। इससे क्या होगा, जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है उसके ऊपर टेम्परेरीली पोर बन जाएंगे। जैसे ही टेम्परेरी पोर बने तो डीएनए जिसके पास हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट है वो पेनिट्रेट कर जाएगा, और जैसे डीएनए पेनिट्रेट किया तो उसके बाद जो पोर्स है वो ऑटोमेटिकली क्या हो जाएंगे, क्लोज हो जाएंगे। जैसे कि ये आपकी सेल है, सेल को आपने इलेक्ट्रिक फील्ड की प्रेजेंस में और उसको क्या दिया, हाई वोल्टेज दिया। हाई वोल्टेज देने के बाद जैसे ये आपकी क्या है, सेल है, ठीक है, ये क्या है आपकी सेल है, ठीक है। सेल अगर आपने इसको इलेक्ट्रिक फील्ड दी और दी हाई वोल्टेज, ठीक है, हाई वोल्टेज के झटके दिए तो क्या होगा, इसके ऊपर आपके जो सेल है इसके ऊपर क्या बन जाएंगे, पोर बन जाएंगे। पोर बनने के बाद जो डीएनए क्या हो जाएगा, ऑटोमेटिकली अंदर हो जाएगा। जैसे ही डीएनए अंदर आया तो ये पोर ऑटोमेटिकली क्या हो जाएंगे, क्लोज्ड हो जाएंगे। समझ में आया? इलेक्ट्रोपोरेशन मेथड। इलेक्ट्रोपोरेशन मेथड के अंदर कुछ नहीं है, इलेक्ट्रिक फील्ड की प्रेजेंस में और हाई वोल्टेज देना है सेल को। जैसे ही सेल को हाई वोल्टेज दोगे, लेकिन ये only for a short period of time रहना चाहिए, ठीक है। उसके बाद क्या होगा कि जो पोर्स बन जाएंगे सेल की मेम्ब्रेन के ऊपर, और ये पोर बनने के बाद डीएनए ऑटोमेटिकली अंदर आ जाएगा और पोर उसके बाद बाद में हो जाएंगे बंद। जैसे कि आपको ये दिख रहा है, पहले सेल मेम्ब्रेन थी, जब ड्यूरिंग इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हुआ, पोर बन गए, ठीक है। पोर बनने के बाद जैसे जो डीएनए अंदर गया तो पोर अपने आप क्या हो गए, बंद हो गई। ये मेथड है electroporation method of gene transfer, ठीक है। फोर्थ मेथड की तरफ हम चलते हैं, वेक्टरलेस मेथड, जिसका नाम है माइक्रो इंजेक्शन। जिसका नाम है क्या, माइक्रो इंजेक्शन। डायरेक्ट हम इंजेक्ट करते हैं अपने जीन ऑफ इंटरेस्ट को किसके अंदर, सेल मेम्ब्रेन के अंदर। और ये जो माइक्रो इंजेक्शन मेथड है, it is used only for animals के लिए ही यूज होता है, ठीक है। जो माइक्रो इंजेक्शन मेथड है किसके लिए यूज होता है, सिर्फ एनिमल्स के लिए यूज होता है। तो हमने यहाँ पर आज के लेक्चर में कॉम्पिटेंट होस्ट के बारे में जाना है, जिसके अंदर हमने देखा कि कॉम्पिटेंट होस्ट कुछ भी हो सकती है, वो बैक्टीरिया भी हो सकती है, वो एनिमल, प्लांट सेल या फिर फंगल सेल भी हो सकती है। कैसे हमने जीन ऑफ इंटरेस्ट को अपनी प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर इनसाइड इंसर्ट कराया, ये हमने देखा। और हमने चार मेथड पढ़े, वेक्टरलेस मेथड जिसका फर्स्ट था chemical method, electroporation method, ballistic gun और माइक्रो इंजेक्शन, ठीक है। जब नेक्स्ट लेक्चर लेके आएंगे हम उसके अंदर पढ़ेंगे प्रोसेस ऑफ biotechnology. हमारा यहाँ पर टूल्स ऑफ biotechnology खत्म होता है। अगर आपने अभी तक कोई भी लेक्चर अगर मिस कर दिया है तो हमारे चैनल ATP STAR पर सारे के सारे ATP STAR NEET पर सारे के सारे वीडियोस अवेलेबल हैं, वहां जाकर आप अपने कॉन्सेप्ट को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको जुड़ना है हमसे, अगर आप हमसे पढ़ना चाहते हैं तो हम आपके लिए लेके आए हैं 2023 बैच, जहां पर आप डायरेक्टली अपने आप को एनरोल करा सकते हैं, ठीक है। वहां पर आपको पर्सनल गाइडेंस भी दी जाएगी। अगर आपको कोई भी डाउट है तो हम वहां पर आपके डाउट को रिजोल्व करेंगे, ठीक है। तो हम नेक्स्ट लेक्चर के अंदर मिलेंगे जिसके अंदर हम प्रोसेस ऑफ biotechnology पढ़ेंगे, जिसके अंदर हम आठ स्टेप पढ़ेंगे कि कैसे कैसे हम अपना जो प्रोडक्ट है वो बनाते हैं। तो तब तक आप अपनी तैयारी को कंटिन्यू रखिए, हम जल्दी मिलेंगे। Thank you so much.